अदिति राव हैदरी और सिद्धार्थ की शादी की खबर ने सबको चौंका दिया है। 16 सितंबर 2024 को तेलंगाना के वानापार्थी में एक 400 साल पुराने मंदिर में इस जोड़े ने शादी के बंधन में बंधने का फैसला किया। अदिति ने सुनहरे जरी से सजी एक खूबसूरत साड़ी पहनी थी, जो उनकी खूबसूरती को और भी बढ़ा रही थी। वहीं सिद्धार्थ ने पारंपरिक सफेद कुर्ता और धोती पहनकर इस खास मौके को और भी खास बना दिया। इस जोड़ी की प्रेम कहानी की शुरुआत हुई थी 2021 में, जब दोनों फिल्म महासमुद्रम के सेट पर मिले थे। उस समय से लेकर अब तक उनके रिश्ते ने कई मोड़ देखे। मार्च 2024 में हुई उनकी सगाई ने फैंस को खुशी से झूमने पर मजबूर कर दिया था और अब उनकी शादी ने इस रिश्ते को एक नई पहचान दी है। शादी के बाद आदिति और सिद्धार्थ ने सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें साझा कीं, जो देखते ही देखते वायरल हो गईं। फैंस और बॉलीवुड सेलेब्स ने उन्हें बधाइयां दी और उनकी केमिस्ट्री की तारीफ की। अदिति हाल ही में संजय लीला भंसाली की हीरा मंडी में नजर आई थीं, जबकि सिद्धार्थ ने तमिल, तेलुगु और हिंदी फिल्मों में अपनी अदाकारी से सबका दिल जीता है। यह जोड़ी न केवल अपने अभिनय के लिए जानी जाती है, बल्कि उनके बीच की गहरी दोस्ती और प्यार ने उन्हें और भी खास बना दिया है। इस शादी के साथ उन्होंने अपने रिश्ते को एक नया अध्याय दिया है और अब उनके फैंस इस जोड़ी के नए सफर का इंतजार कर रहे हैं।